Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और Bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको निफ्टी और Bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेबल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूं उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूं। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
सो दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 18.09 के ऊपर काम करता हुआ नजर आ रहा है इंडिया विक्स। 0.33% गेन देखने को मिल रहा है। पॉइंट वाइज देखें 0.06% का पॉइंट का गेन खाली है। सो, जहां पे कल के दिन में क्लोजिंग हुई उसके आसपास आज की भी क्लोजिंग हुई। दिन के अंदर थोड़ा सा वोलेटाइल था सेशन, जिसके चलते हुए हमने देखा कि मार्केट थोड़ा सा करेक्शन हुआ, लेकिन सडनली वहां से ऊपर जाते हुए भी नजर आया हुआ है। 18 पॉइंट के आसपास काम कर रहा है, पैनिक कम है मार्केट में। अगर इसी पॉइंट के आसपास में काम करे तो बढ़िया बात है, मार्केट में और रैली देखने को मिल सकती है। फिर 13,354 पे निफ्टी क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा और Bank Nifty 30,211 पे क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा है। दोनों के फ्यूचर्स अगर देखें 13,382 पे काम कर रहे हैं, 30,270। सो दोनों फ्यूचर्स आपके यहाँ पे प्रीमियम में काम करते हुए नजर आ रहे हैं।
एफआईआई की पोजीशन अगर बताएं तो एफआईआई ने कल के मुकाबले अपना लॉन्ग बढ़ा दिया, अब 80% के ऊपर का लॉन्ग देखने को मिल रहा है फिलहाल एफआईआई की तरफ से। अगर कैश में बात करें तो कैश में 3000 प्लस करोड़ का, लगभग लगभग 4000 करोड़ के आसपास का इन्होंने शॉपिंग किया है, 4000 करोड़ के आसपास का इन्होंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है। डीआईआई अभी भी अपना स्टैंड निगेटिव लेके ही चल रही है। डेफिनेटली अगर कोई बाय कर रहा है तो उसे बेचने वाला कोई ना कोई चाहिए, तो डीआईआई अपने जितने भी you know stocks हैं बोले 2000 प्लस की बिकवाली, सो इनका पिछले डेढ़ महीने से कंटिन्यूसली इनका निगेटिव फिगर चालू है और FII continuously positive figure pumping करता हुआ चला रहा है। कॉशियस व्यू कहाँ होना चाहिए? मुझे लग रहा है 80% के ऊपर जब एफआईआई जाता है तो डेफिनेटली थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करता है, और ये पिछले एक हफ्ते के अंदर में भी देखने को मिला हुआ है कि वीक के किसी एक दिन के अंदर में प्रॉफिट बुकिंग कर लेता है। वो उस दिन पार्टिसिपेशन कम होता है, उस दिन लॉन्ग कम कर देता है एफआईआई। ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे ये तीन दिन बचा है। थर्सडे के दिन में वो ऐसा नहीं कर रहे तो ट्यूसडे या वेडनेसडे किसी एक दिन में वो काम कह सकता है। हो सकता है कल के दिन में वो एक्टिविटी देखने को हमें मिले। थोड़ी सी कॉशियस व्यू के साथ में काम करना चाहिए। दूसरा रीजन कॉशियस व्यू का PCR, put call ratio. Nifty का पुट कॉल रेशियो 1.65 के आसपास में काम कर रहा है, जो कि एक्सट्रीमली कॉशियस मैं मानता हूं इसे। 1.65 से लेके 1.70 रिवर्सल पॉसिबल है। अब ये रिवर्सल कैसा हो सकता है कि दिन के दौरान आपको किसी एक पॉइंट पे, लेट से निफ्टी इस ट्रेडिंग अराउंड 13,354, 13,420, 13,450 के आसपास जाते ही आपका पुट कॉल रेशियो 1.75, 1.80 के आसपास जाएगा। वहां से प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है आपको देखने को मिले और 100-200 पॉइंट का करेक्शन देखने को मिले। फिर से निफ्टी 1.50, 1.45 के पास में आता हुआ पुट कॉल रेशियो हो सकता है। तो दिन के दौरान ऊपरी लेवल पे आपको सतर्क रहना है, ऊपर से आपको एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है निफ्टी के अंदर में। Bank Nifty 1.20 के आसपास में काम कर रहा है तो ये ठीक है, इसमें कुछ नहीं, लेकिन आप देख रहे हैं निफ्टी कितना स्ट्रांग है और Bank Nifty वीक नजर आता है, तो डेफिनेटली 1.20 वहां पे इतना नहीं। हाँ, लेकिन अगर निफ्टी गिरता है तो उसका इफेक्ट डेफिनेटली आपको Bank Nifty में भी देखने को मिलेगा। ऐसा एक्सपेक्टेड था कि Bank Nifty अगर 30,100 के ऊपर काम, 200 के ऊपर काम करता है तो 30,450 तक जा सकता है, जो कि नहीं पहुंचा है। तो अपने आप में वीकनेस दिखा रहा है Bank Nifty ऑलरेडी। चलिए बात करेंगे पॉइंट वाइज तो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, बात करेंगे चार्ट के ऊपर में कि निफ्टी और Bank Nifty किस तरह के पैटर्न बना रहा है और क्या एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए आने वाले मंगलवार, बुधवार, गुरुवार के लिए हमें इंडेक्स के साथ में। लेकिन उसके पहले देख लेते हैं कि हमने आज के दिन में कौन सा ट्रेड इनिशिएट किया था और क्यों इनिशिएट किया था। शुरुआत करेंगे पहला ट्रेड जो हमने लिया था 29,900 पुट कॉल हमने पुट हमने बेसिकली बाय किया था, 322 पे बाय किया हुआ था और इसे 317 के ऊपर में इसे स्क्वायर ऑफ कर दिया। क्यों स्क्वायर ऑफ कर दिया? 322 पे बाय किया था, उस टाइम पे ऐसा लग रहा था Bank Nifty नीचे जाने की तैयारी कर रहा है, it went down, लेकिन उसके बाद में उसके रैली देखने को मिली।
265 के आसपास जाके फिर शार्प मूव आया इस पॉइंट के अंदर में, इस ट्रेड के अंदर में, और 317 के आसपास आया। मोमेंटम लॉस था, इसके लिए यहाँ से निकलना सही था, बाद में ये गिरते हुए ही नजर आया। फिर ये स्क्वायर ऑफ करने के बाद में निफ्टी के अंदर में एक पोजिशनल ट्रेड लेने की बात हुई, 13,350 कॉल बाय किया था 60 के आसपास में, 77 पे उसे स्क्वायर ऑफ किया क्योंकि 20% के ऊपर का गेन होता है तो मैं नॉर्मली स्क्वायर ऑफ कर देता हूँ, मैं नेक्स्ट डे कैरी करने में इतना बिलीव नहीं करता हूँ। सो वहाँ पे 2550 रुपीज़ जो एग्जांपल है 150 यानी 2 लॉट्स के ऊपर में देखने को मिला। पर लॉट अगर आप देखें तो यहाँ पे 28.33% की गेन देखने को मिली हुई है। सो फ्रेंड्स, अगर आप प्लेटिनम मेंबर हैं तो आपको ये सारे ट्रेड आपके व्हाट्सएप पे मिल रहे होंगे, और अगर व्हाट्सएप पे नहीं मिल रहे हैं तो आप 8291802926 के ऊपर में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उन्हें व्हाट्सएप भेज सकते हैं ताकि मेरी टीम आपको हेल्प कर सके ये ट्रेड आपके व्हाट्सएप पे पहुंचाने के लिए। सो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं निफ्टी और Bank Nifty के बारे में कि ये जो 3 दिन बचे हैं, इस 3 दिन में हमें क्या एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए, कॉशियस व्यू है तो क्यों है और कौन से लेवल पे सतर्क हमें रहना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bank Nifty के बारे में। निफ्टी का व्यू ऑलरेडी शेयर किया है, ऊपर कार्ड पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। Bank Nifty निफ्टी के मुकाबले कमजोर नजर आ रहा है और आज भी कमजोर परफॉर्मेंस देता हुआ ही नजर आया हुआ है। तो इनिशियली जिस तरह से निफ्टी के अंदर में एक ट्रायंगल फॉर्मेशन होता हुआ नजर आया, हम यहाँ पे भी बोल सकते हैं एक ट्रायंगल फॉर्मेशन हुआ है जो कि थर्टीन थाउजेंड के थर्टी थाउजेंड के आसपास में and at the same time देखेंगे तो एक ट्रायंगल फॉर्मेशन बनता हुआ नजर आया। ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद में ऊपर गया, सीरीज ऑफ डोजीज बने हुए हैं, यहाँ पे 3 डोजी देखने को मिल रहा है और उसके बाद में करेक्शन देखने को मिला। ऊपर की तरफ में 30,136 पे सपोर्ट ले रहे हैं फिलहाल, वहां से सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ क्लोजिंग की, लेकिन 30,450 जो एक्सपेक्टेड था वहां तक नहीं पहुंच पाए। इनफैक्ट इसके काफी पहले 100 पॉइंट पहले ही प्रॉफिट बुकिंग चालू हो गई। अब कल का दिन इंपॉर्टेंट होगा, क्या कल के दिन में हमें 30,000 के नीचे के ट्रेड देखने को मिल सकते हैं क्या? एक बार उसका चांस बनता है, 30,000 के नीचे का ट्रेड देखना बनता है, बट इवन then एक बार अगर 30,000 के आसपास में आएगा तो मैं बाय करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि 30,000 के आसपास में अच्छा सपोर्ट दिखा है मुझे फिलहाल, तो 30,000 के आसपास में बाय करूंगा। एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ में बाय करना सही रहेगा, जो कि लगभग होगा 29,917 के आसपास में। मुझे लगता है अगर 29,917 या थोड़ा सा डीप करके 29,900 कर दूं, अगर इसे तोड़ता है तो 29,800, 29,681 ये Levels एक बार Bank Nifty में देखने को मिल सकते हैं। Bank Nifty जब भी रिएक्शन देता है पॉजिटिव या निगेटिव 400-500 पॉइंट का रिएक्शन देखने को मिलता है। सो अगर 30,000 के नीचे जाते हैं, सेंटीमेंट एक बार निगेटिव होता हुआ नजर आएगा और उस चक्कर में अगर 29,440 से लेके 29,500 तक के लेवल भी आ जावे तो कोई आश्चर्यचकित होने वाली बात नहीं है, क्योंकि Bank Nifty थोड़ा ज़्यादा वोलाटाइल होता है। ऊपर की तरफ अगर 29,000 माफ करिए, ऊपर की तरफ अगर 30,200 जो लेवल आज हमने 30,350 के आसपास का लेवल बनाया, अगर इसके ऊपर काम करना चालू करता है तो ही एक बार लॉन्ग बनाने की सोची जा सकती है। शॉर्ट क्रिएट करना है कहाँ से, ऊपर की तरफ मैं सोचूंगा 30,000 अगर मिला तो 30,450 से मैं एक बार शॉर्ट कर, क्रिएट करने की कोशिश करूंगा। नीचे की तरफ टारगेट होगा 30,000 के आसपास का और 30,525 का स्टॉप लॉस रहेगा। इस लेवल के साथ में कल के दिन में मैं ट्रेड इनिशिएट करने की कोशिश करूंगा Bank Nifty के अंदर में। वीक नजर आ रहा है तो 30,500 फिलहाल एक्सपेक्टेड नहीं लग रहा है मुझे, कल के दिन में तो एक्सपेक्टेड नहीं लग रहा है। डेली कैंडल पे देखेंगे, डेली कैंडल पे higher high higher low pattern बना है, दूसरे दिन बना है। निफ्टी के अंदर में सेवन्थ डे बना है, यहाँ पे दूसरे दिन बनते हुए नजर आए। लेकिन इस कैंडल के अंदर में जो नोट करने वाली चीज है वो ऊपर की तरफ से प्रॉफिट बुकिंग है। Spinning top kind of candle बनाते हुए नजर आ रहा है, जो कि ट्रेडर्स एंड जो ट्रेडर्स होते हैं, बायर्स एंड सेलर्स, उनके बीच में एक थोड़ी सी उठा पटक वाली कहानी हो जाती है। सो यहाँ पे कुछ कॉन्फिडेंट कैंडल नहीं है ये, जिसके चलते हम ये बोल सके कि higher high high higher high higher low pattern बनाए तो कल के दिन में ऊपर का ट्रेंड देखने को मिलेगा। ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे ऊपर की तरफ से अभी भी क्लियर कट दिख रहा है कि Bank Nifty में प्रेशर है। जस्ट एज्यूम करने की कोशिश करिए, फ्राइडे के दिन में अच्छी मॉनेटरी पॉलिसी आई, लिक्विडिटी बैंकों में बढ़ती हुई नजर आएगी ये दिसंबर के अंदर में, ऐसा उसके चलते हुए लग रहा था। तो Bank Nifty के अंदर में एक पॉजिटिव मोमेंटम बनना चाहिए था, मोमेंटम हॉल्ट होते हुए दिख रहा है फिलहाल। तो इसके चलते हुए थोड़ा सा Bank Nifty के अंदर में एक बार प्रेशर फिर से देखने को मिल सकता है। Option Chain देख लेते हैं, Option Chain क्या इंडिकेट कर रहा है। क्लोजिंग हमने 30,200 के आसपास में दी हुई है। Let me check it one second. Yes, 30,200 के आसपास में हमने क्लोजिंग दी हुई है, तो एट द मनी हमारा 30,200 होगा। Let me mark 30,200 as at the money. Now check this, 13,813 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। सिंस 500 का मल्टीपल नहीं है, इसके लिए यहाँ पे कुछ खास ओपन इंटरेस्ट नहीं है। So let's look at the 500 का multiples first of all. 30,500, 36,839 का अभी भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे बना हुआ है। 36,389 का 31,000 पे ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है एंड उसके नीचे जाए तो 24,000, 23,000 के ओपन इंटरेस्ट है। सो 31,500, 32,000, हर 500 पे थोड़ा ठीक ठाक बना हुआ है open interest. In the money के अंदर में 26,140 का ओपन इंटरेस्ट अभी भी है 30,000 के ऊपर में। पुट साइड में अगर देखेंगे तो पुट साइड में आज 30,000 के ऊपर में एडिशन देखने को मिला, एडिशन I mean से राइटिंग देखने को मिली। आ, थोड़े हद तक मैं इसे मीनिंगफुल राइटिंग बोल सकता हूँ। फ्राइडे के मुकाबले अच्छी राइटिंग देखने को मिली है। तो 33,141 का ओपन इंटरेस्ट है, ऑलमोस्ट 15,500 एडिशन आज के दिन में ही हुआ है। 10,132 का राइटिंग देखने को मिल रहा है हमें 29,700। सो एक चीज क्लियर है, इस ऑड नंबर पे इतनी बड़ी एक्टिविटी होने का मतलब क्या होता है, कहीं ना कहीं 29,700 के नीचे जाते हुए ट्रेडर्स इसे नहीं देख रहे हैं। 33,733 का ओपन इंटरेस्ट 29,500। सो अभी भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 30,500 एंड 29,500 के बीच में ही बना हुआ नजर आ रहा है। लेट मी चेक पुट में कहीं और भी हाईएस्ट हो, यस 29,000 पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है और इनफैक्ट एक्टिविटी भी आज के दिन में बढ़िया हुई। तो माफ करिएगा, जो आपको हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है वो 30,500 से लेके 29,000 के बीच का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। एक दो दिन और अगर 30,200, 300 के ऊपर काम करना चालू करता है तो शायद से आपको 30,500 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बनता हुआ नजर आए। रेंज 30,500 से 29,000 ये बड़ी रेंज है, मैं इसे बड़ी रेंज मानता हूँ। छोटी रेंज के बारे में बात करें तो 30,500 से लेके 29,500 के बीच में आपको छोटी रेंज देखने को मिल सकती है। क्वाड्रेंट 1 एंड क्वाड्रेंट 2, क्वाड्रेंट 1 में अगर मैं डीप ओटीएम की बात करूं तो लॉन्ग बनते हुए नजर आए, नहीं तो क्वाड्रेंट 2 के अंदर में राइटिंग हुई है। क्वाड्रेंट 3 एंड क्वाड्रेंट 4 दोनों के अंदर में राइटिंग होते हुए नजर आई है। तो ये जो सेटअप है, ये सेटअप बेसिकली आपको तब बनते हुए नजर आता है जब इंट्राडे के अंदर में हाई से आप अच्छे पॉइंट्स गिर के क्लोजिंग देते हो, तभी आपको यहाँ पे राइटिंग नजर आती है क्वाड्रेंट 2 के अंदर में। सो यहाँ पे क्लियर कट होते हुए नजर आ रहा है। निफ्टी के मुकाबले Bank Nifty वीक नजर आ रहा है। सो ये बात होगी Bank Nifty के बारे में। जैसा पहले मैंने आपको इन्फॉर्म किया, निफ्टी का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, कार्ड के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। Bank Nifty का व्यू आपको पसंद आया तो जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। साथ में thank you very much for being with us, thank you very much for being with us as a subscriber and being with us as a platinum member. Hope आप बेनिफिट को एंजॉय कर रहे होंगे। होप आने वाला वीक, आने वाला एक्सपायरी आपके लिए जोरदार होगा और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.